freezer में मटर या कोई भी सब्ज़ी इस तरह से स्टोर करेंगे तो जिपलॉक बैग में डालने के बाद भी वो अलग अलग इसी तरह ही रहेगी और इसमें एक्स्ट्रा बर्फ़ भी नहीं जमेगी। गर्म पानी में एक चम्मच चीनी, एक चम्मच नमक डालने के बाद मटर को कुछ सेकंड के लिए पानी में डालकर रखेंगे। उसके बाद पानी में से निकाल कर कॉटन के कपड़े के ऊपर इस तरह से फैला देंगे। जब पानी अच्छे से सूख जाए तब इसको एक प्लेट में डालकर पाँच छः घंटे के लिए freezer में रखेंगे। पाँच छः घंटे के बाद जब आप freezer में से मटर निकालेंगे तो मटर कुछ इस तरह से दिखेंगे। अब इसको जिपलॉक बैग में डालकर इस तरह से freezer में स्टोर कर सकते हैं। इसी प्रोसेस के साथ आप गाजर, बीन्स, आंवला, चुकंदर को भी स्टोर कर सकते हैं।